नई शुरुआत कर रहे हैं। CTET की क्लासेस जो हैं आपकी यूट्यूब की, वो प्रॉपरली आज से शुरू होती हैं। सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, what you feel connected with. कुछ नए तरीके से कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जो बार बार रिपीट होते हैं, वो कौन से क्वेश्चंस हैं, ये सारा डिस्कशन बेसिकली होने वाला है और प्रॉपर एक एनालिसिस होगा। ऐसा नहीं है हम सिर्फ आंसर तक पहुंच रहे हैं या सिर्फ आप आंसर टिक कर रहे हैं, आंसर तक पहुंचा जाएगा प्रॉपरली एनालाइज करके, जिससे आपके सामने कोई भी क्वेश्चन उस टॉपिक से आए तो आप उसको आसानी से सॉल्व कर पाएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर लीजिएगा, ये सेशन आपको ऑफकोर्स पसंद आएगा, है ना। आज आपको ये देखना भी है कि अगर आप रॉ जिस जितनी तैयारी आपकी आज है उस समझ के साथ अगर आप क्वेश्चंस को आंसर करते हैं तो कितने नंबर आप ला पा रहे हैं, है ना। देखिए अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की, तो ये क्या कहता है, चिल्ड्रन लर्न लैंग्वेज। ये क्वेश्चन हर बार आता है, आप पेपर उठा करके देख लीजिए, आपको किसी ना किसी फॉर्म में यही क्वेश्चन लैंग्वेज पर और even same question as it is थोड़ा सा लैंग्वेज में फर्क दे करके मिलता ही मिलता है, क्योंकि लैंग्वेज पे एक क्वेश्चन आना ही है, निश्चित है, ठीक। तो समझते हैं, children learn language with much ease up to a specific period because they are specially responsive to environmental influences in that period. This period is known as dash period of development. यानी बच्चे जो हैं वो आसानी से भाषा को सीख जाते हैं एक स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम में। इसके कई सारे नाम हो सकते हैं, इसको स्पेसिफिक पीरियड कह रहे हैं हम, बाकी अभी मैं बताऊंगी, इतने आप आंसर कर रहे हैं। तो बच्चे समय की एक विशिष्ट अवधि पर, यानी एक निश्चित समय है, एक ऐसी स्टेज है जहां वो बाकी स्टेजेस के मुकाबले आसानी से भाषा को सीख जाएंगे। बात सही है या गलत है? बिल्कुल सही है। अगर आप 25 साल की उम्र में अमेरिका जाते हैं और आपको अंग्रेजी नहीं आती है और आपका एक बच्चा है जो 5 साल का है, तो ज्यादा संभावना है कि वो आपसे बेहतर या जल्दी ही लैंग्वेज पकड़ लेगा। क्यों? क्योंकि वो उसके लिए क्या है, क्रिटिकल पीरियड है, सेंसिटिव पीरियड है, लैंग्वेज डेवलपमेंट का स्पेसिफिक पीरियड है जब लैंग्वेज डेवलपमेंट फास्टेस्ट होगा, ठीक है ना। तो समझते हैं बहुत सरलता के साथ <clears throat> आप इस अवधि में भाषा सीखते हैं क्योंकि उस अवधि में वे पर्यावरणीय प्रभावों के साथ प्रतिक्रिया करते हैं, यानी एनवायरमेंट के प्रति ज्यादा रिस्पॉन्सिव होते हैं। क्वेश्चन पढ़ के समझ लिया मतलब हाफ बैटल इज वॉन, आधी लड़ाई आपने जीत ली, ठीक। इस पीरियड को क्या कहते हैं, सेंसिटिव पीरियड कहेंगे, जोनल पीरियड कहेंगे, अटिपिकल पीरियड कहेंगे या नॉन रिस्पॉन्सिव पीरियड कहेंगे। तो जैसा कि आप लोग सभी सही उत्तर दे रहे हैं, ज्यादातर लोग, क्या है, सेंसिटिव पीरियड ये कहलाता है, यानी संवेदनशील काल कहा जाएगा। किस चीज के लिए? अलग-अलग चीजों के लिए अलग-अलग संवेदनशील काल हो सकते हैं। जैसे इस बार सेंसिटिव पीरियड पूछा गया किसके लिए, न्यूरोप्लास्टिसिटी के लिए या ब्रेन प्लास्टिसिटी के लिए। उसको भी मैं अभी एक बोनस क्वेश्चन के रूप में आपको यहीं समझा करके चलूंगी ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक। तो सेंसिटिव पीरियड कहलाएगा ये। सेंसिटिव क्यों? क्योंकि आप इस समय में, बच्चा इस समय में 2 से 6 वर्ष के समय में स्पेशली क्या है, सेंसिटिव है लैंग्वेज को सीखने के लिए। तो ये सेंसिटिव पीरियड या संवेदनशील काल कहा जा सकता है। इसको आप क्रिटिकल पीरियड कह सकते हैं कि बहुत ही महत्वपूर्ण पीरियड है, fastest period of language development कह सकते हैं कि भाषा विकास सबसे तीव्रता से इसी उम्र में होता है, इसी सेंसिटिव पीरियड में होता है। और ये 5 साल की उम्र तक जो एलएडी की बात करते हैं, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस की बात करते हैं नॉम चॉम्स्की, वो वही पीरियड है क्योंकि बच्चे बहुत तेजी से इस टाइम पे उनका जो लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस है बहुत एक्टिव होता है। उम्र के साथ ये धीरे-धीरे वीक होता जाता है।
तो ये जोनल यानी क्षेत्रीय, कोई क्षेत्रीय अवधि होती है ये, किसी क्षेत्र की बात हो रही है? जी नहीं, एज की बात हो रही है। अटिपिकल यानी विशिष्ट या एबनॉर्मल पीरियड है ये, नहीं, बिल्कुल नॉर्मल है, सेंसिटिव पीरियड है ये, खराब बात। नॉन रिस्पॉन्सिव है, अप्रतिक्रियात्मक है। अगर नॉन रिस्पॉन्सिव होता, और यहाँ हम क्वेश्चन में कह रहे हैं कि इस एज में बच्चा रिस्पॉन्सिव होता है लैंग्वेज को सीखने के लिए, और ये कह रहे हैं जी नॉन रिस्पॉन्सिव है, तो कुछ और ही बात चल रही है। चार ऑप्शंस में से हमें एक ही बेस्ट ऑप्शन चूज करना है, उसके अलावा तीन ऑप्शन से ये सीख लेना है कि वो कहना क्या चाह रहे हैं, है ना, रट्टे नहीं लगाने, समझना है चीजों को। तो सेंसिटिव पीरियड या क्रिटिकल पीरियड या fastest period for language development कौन सा है जिस टाइम पे बच्चा सबसे तेजी से लैंग्वेज को पकड़ेगा, वो है अर्ली चाइल्डहुड। ये आप कहीं नोट भी कर सकते हैं, क्या है early childhood. Early childhood stages of development की जब हम बात करेंगे आगे चल करके, है ना, पूर्व बाल्यावस्था जिसको हम कहते हैं, बाल्यावस्था का पहला हिस्सा है ये। दूसरा होता है लेटर चाइल्डहुड, उससे पहले इन्फेंसी है, फिर एडोलेसेंस है। यही तीन स्टेजेस आपके काम की हैं, जिसमें से चाइल्डहुड को बांट देंगे तो चार स्टेज कहलाएँगी। मैं यहाँ लिख देती हूँ, इन्फेंसी जन्म से दो, शैशवावस्था जिसको हम कह रहे हैं, इसी को पियाजे ने सेंसरी मोटर कह दिया, गत्यात्मक अवस्था जन्म से दो। फिर चाइल्डहुड में दो पार्ट हैं, अर्ली चाइल्डहुड दो से छह, लेटर चाइल्डहुड उत्तर बाल्यावस्था जिसको कॉन्क्रीट ऑपरेशनल कहा पियाजे ने छह से बारह, और एडोलेसेंस ये क्या है, ये है आपका बारह से अट्ठारह, डब्ल्यू एच ओ की माने तो दस से उन्नीस वर्ष, ठीक है, टीन एज भी जिसको हम कह देते हैं। तो ये चार स्टेजेस हैं जो सबसे ज्यादा आपके काम की हैं। अदरवाइज स्टेजेस बहुत सारी हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट की स्टेज अलग होती है, चाइल्ड डेवलपमेंट की अलग होती है, बट आपके काम की ये चार स्टेज हैं, इनसे क्वेश्चन बाहर नहीं जाता। पूर्व बाल्यावस्था, अब ये वो काल है पूर्व बाल्यावस्था। लैंग्वेज पे क्वेश्चन दो तीन तरह से ही बन सकते हैं। एक ये है आपके सामने जो बहुत बार रिपीट हुआ है, है ना, इसको हम सेंसिटिव पीरियड कहेंगे, यानी संवेदनशील काल कहेंगे लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए, है ना। फास्टेस्ट पीरियड भी है लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए, यानी सबसे तेजी से भाषा का विकास, सबसे तेजी से, क्योंकि बच्चा जो भी कार्टून देखना शुरू करेगा इसी उम्र में, आसपास के लोगों को सुन के समझना शुरू करेगा, और जो वो सुनता है वही रिपीट करता रहता है, हर टाइम पूछता रहता है कुछ ना कुछ। फास्टेस्ट पीरियड है, यानी सबसे तीव्र गति से भाषा का विकास यहाँ होता है। बाकी सारे विकास भी बहुत तेज हो रहे होते हैं, लेकिन लैंग्वेज की बात करें तो फास्टेस्ट है। क्रिटिकल पीरियड है for language development, critical period है फॉर लैंग्वेज डेवलपमेंट, ठीक है, क्लियर है। ये जो लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस है नॉम चॉम्स्की जिसकी बात करते हैं, वो भी सबसे ज्यादा एक्टिव यही है। बच्चा पच्चीस से पचास, पचपन, साठ शब्द तक भी एक दिन में सीख जाता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ लैंग्वेज की एक और छोटी सी बात, तो कुछ स्टेजेस होती हैं। सबसे पहले बच्चा कूइंग शुरू करता है। कूइंग मतलब कूकना, है ना, छह हफ्ते में च प टेढ़ी मेढ़ी आवाजें निकालेगा, है ना, जो समझी नहीं जा सकती, बस वो आवाजें निकालना शुरू कर देता है, कूकना शुरू कर देगा, कूइंग। फिर इसके बाद आती है बैबलिंग की स्टेज, बलबलाना कहते हैं इसको। इस टाइम पे जो सिंगल सिलेबल शब्द हैं, जैसे ब, म, प, ये क्या है, सिलेबल्स होते हैं, ठीक। तो ये छह महीने में ये भी करना वो शुरू कर देगा, सिक्स मंथ्स, ठीक, छह महीने के समय में। ये क्वेश्चन आते हैं, पूछे जा चुके हैं प्रीवियसली और पूछे जा सकते हैं, क्योंकि लैंग्वेज पे क्वेश्चन cdp में जब बनता है तो यही दो तरीके हैं, या तो ये पूछ लेगा कि कौन सी स्टेज में क्या हो रहा है, कब वो दो शब्द जोड़ के एक सेंटेंस बनाना शुरू कर देगा, या फिर जो आपसे पूछा गया है यही दो तरीके के क्वेश्चन है। तीसरा हद से हद वोकेबलरी पे क्वेश्चन आ जाता है कि कितना शब्द भंडार होता है। तो ये तीनों टाइप मैं आपको कवर करके चलूंगी ताकि आगे आने वाले सेशंस में आप अटके ना जब नए क्वेश्चंस मिले तो, ठीक। तो कूइंग यानी कूकना छह हफ्ते की उम्र में, यानी डेढ़ से दो महीने के बीच, बैबलिंग छह महीने में, ब म प, यहाँ मैं लिख भी देती हूँ एग्जाम्पल के रूप में। कूकना बस आवाजें निकालना है जिनका कोई मतलब नहीं होता, ठीक। तो फर्स्ट स्टेज हम ये मान के चलते हैं, कई लोग क्राइंग को भी इंक्लूड कर लेते हैं कि जब बच्चा रोता है तो वो भी जन्म के समय, तो वो भी भाषा की एक स्टेज हो गई, बट हम कूइंग से ही शुरू करते हैं, ठीक है। कूइंग हो गया, बैबलिंग हो गया, फिर आती है वन वर्ड स्टेज, बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। वन वर्ड यानी एक शब्द की अवस्था, ये आएगी एक से डेढ़ साल के बीच में, है ना। वन ईयर हम इसको मान के चलते हैं, जब बच्चा एक शब्द को बोलना शुरू कर पाएगा, जैसे पानी, बाबा, मामा। यहां पे सिर्फ वो सिंगल सिलेबल, जैसे वाटर शब्द है तो वाटर में दो सिलेबल हैं, एक है वो, दूसरा है टर, तो ये दोनों जोड़ करके नहीं बोल पाता बैबलिंग में, या तो वो बोलेगा या टर बोलेगा। सिंगल सिलेबल शब्दों को ही का ही उच्चारण कर पाता है बैबलिंग की स्टेज में। वन वर्ड स्टेज में वो पूरे शब्द को ठीक से उच्चारित कर पाएगा, यानी प्रोनाउंस कर पाएगा वन वर्ड को, जैसे वाटर हो सकता है, पानी, खाना, व्हाटएवर, ठीक। <clears throat> फिर आती है two word stage. Two word stage या टेलीग्राफिक स्पीच भी कह देते हैं इस स्टेज को। थोड़ा सा डीप में चलेंगे, पहला सेशन है, इससे क्या होगा, आपको एक समझ पैदा हो जाएगी, आगे आप अटकेंगे नहीं क्वेश्चंस में, है ना। तो टेलीग्राफिक स्पीच, हिंदी में भी टेलीग्राफिक ही कहें आप इसे तो अच्छा है। टू वर्ड स्टेज कह देते हैं, डेढ़ से दो वर्ष, ठीक है, अट्ठारह से चौबीस महीने। इस पे क्वेश्चन आया था दो हज़ार अठारह में, उसके बाद भी आई थिंक आया है बहुत बार कि जब बच्चा वो कौन सी स्टेज है जब दो शब्द जोड़ करके एक नया सेंटेंस बनाना शुरू कर देगा, मम्मी पानी, ये क्या हो गया, सेंटेंस हो गया अपने आप, यहाँ पानी दो, ये सेंटेंस हो गया, दो शब्द जोड़ के एक नया सेंटेंस बना दिया। तो पहली बार टेलीग्राफिक स्पीच कहते हैं इसको, जब दो शब्द जोड़ करके एक सेंटेंस बने डेढ़ से दो वर्ष में या अट्ठारह से चौबीस महीने में, ठीक। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज है, पहली बार यहाँ पे वो नया शब्द बनाना शुरू कर देगा, ठीक है। इतनी बात यही हमारे काम की। फिर इसके बाद लॉन्गर अटरेंसेस है, अगर आप दो साल के बाद देखें तो वो बड़े जो वाक्य हैं उनको बोलने लग जाएगा। फिर एक और तीसरी तरह का क्वेश्चन है वोकैबुलरी पे क्वेश्चन, ये भी पूछा जा चुका है CTET में। वोकैबुलरी मतलब शब्द भंडार, तो इसमें मैं हमेशा आपको एक ही सिंपल फंडा है जिससे आप याद रखते, रखते हैं। प्रोफेसर स्मिथ ने जस्ट तीन अवस्थाएं बताई हैं, उसकी वजह से आप कंफ्यूज नहीं होंगे। वो क्या है, उन्होंने कहा एक साल में बच्चे के पास कितने शब्द होते हैं, बताएगा कोई? तीन शब्द या दो शब्द, ऐसा कुछ उन्होंने एक वोकैबुलरी दी हुई है, इससे आपको आइडिया लग जाएगा। एक साल में तीन शब्द, <clears throat> दो साल में दो सौ बहत्तर two hundred and seventy two का शब्द भंडार बच्चे के पास होगा। फिर उन्होंने पांच साल की बात की है सीधा दो हजार बहत्तर शब्द, याद है ये चीज। अब इससे क्वेश्चन कैसे पूछ लेता है, क्वेश्चन पूछेगा तीन साल में कितने होंगे जी, तो तीन साल का जो आइडिया है वो होता है 900 वर्ड्स के अराउंड, 900 प्लस, हजार के आसपास शब्द होते हैं। चार साल, क्योंकि ये 2000 के बीच में ही रहेगा ना, दो सौ बहत्तर और 2000 के बीच में रहेगा तीन साल और चार साल, तो चार साल में कितने होंगे, डेढ़ हजार के आसपास, पंद्रह सौ सोलह सौ प्लस, ठीक। तो ये शुरू के पांच साल का शब्द भंडार भी आपको पता होगा तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। एक साल में तीन शब्द का मतलब क्या है, पानी, मम्मी, खाना, इस तरह के कुछ तीन शब्द की वोकेबलरी उसके पास होती है एक साल की उम्र में। दो साल में दो सौ बहत्तर शब्द हो जाते हैं। इन दो सौ बहत्तर का यूज करके वो नए नए सेंटेंसेस बना पाता है। फिर आती है पांच साल की बात, तो पांच साल में दो हजार बहत्तर वर्ड की वोकेबलरी है। इसीलिए हम कह रहे हैं कि दो से छह वर्ष जो है बहुत ही critical, sensitive, important, fastest period है फॉर लैंग्वेज डेवलपमेंट, भाषा विकास की दृष्टि से, क्योंकि आप देख रहे हैं दो सौ बहत्तर से दो हजार बहत्तर कितने गुना जंप मार गया बच्चा यहाँ पर भाषा को सीखने में, या उसका शब्द भंडार कितना बढ़ चुका है, ठीक है ना। तो तीन वर्ष में नौ हंड्रेड, नाइन हंड्रेड प्लस, चार वर्ष में पंद्रह सौ, सोलह सौ प्लस, पांच का आपको पता ही है। तो यही तीन तरीके हैं जिससे क्वेश्चन बन सकता है, ये स्टेजेस वाइज, कितने महीने में कितनी स्टेज, कितना शब्द भंडार, और तीसरा है वो आपका सेंसिटिव पीरियड, फास्टेस्ट, क्रिटिकल। यही तीन तरीके हैं, इन्हीं से लैंग्वेज पे क्वेश्चन बनता है, आते हैं। तो हमने कितने तरीके कवर कर लिए हैं, जो भी लैंग्वेज पे इस तरह का डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यही नहीं तीन तरीके से पूछा जा सकता है। अब यहाँ पे दूसरी चीज आपको मुझे समझानी है, जब बात करें लैंग्वेज डेवलपमेंट के सेंसिटिव पीरियड की, यानी भाषा विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण काल, तो हम कह रहे हैं कि भैया अर्ली चाइल्डहुड है, ठीक है ना, सेंसिटिव पीरियड हो गया। अगर cognitive development के लिए सेंसिटिव पीरियड की बात करें तो पूरा जो टाइम है आपका चाइल्डहुड से लेके एडोलेसेंस तक, एडोलेसेंस मतलब किशोरावस्था, तो वो किशोरावस्था तक हमें पता है कि किशोरावस्था में मैक्सिमम डेवलपमेंट ऑफ इंटेलेक्ट, यानी बुद्धि का सर्वाधिक विकास या मैक्सिमम जो डेवलपमेंट है वो किशोरावस्था में हो जाता है। इसका मतलब इंपॉर्टेंट पीरियड क्या है, हम बॉर्नवीटा का एड आता था, आपने सुना होगा, देखा होगा कि पांच साल तक की उम्र तक बच्चे के नब्बे प्रतिशत मस्तिष्क का विकास हो जाता है। यानी वो पांच साल की उम्र से लेकर के या पूरा जो चाइल्डहुड है उससे लेकर के एडोलेसेंस तक ये सेंसिटिव पीरियड है, किसके लिए, दिमाग के डेवलपमेंट के लिए, cognitive development जिसको हम बोलते हैं, है ना। तो इसी तरह का एक नया टॉपिक इन्होंने साथ में जोड़ दिया इस बार, क्या ब्रेन प्लास्टिसिटी या जिसको न्यूरोप्लास्टिसिटी भी कहते हैं, आजकल बहुत चर्चा में है पिछले दो तीन सालों से, नई रिसर्च इस पे बहुत सारी आ रही है कि हमारा जो ब्रेन है वो हमेशा सीखता रह सकता है। तो इससे एक क्वेश्चन आया जिसको हम अभी डिस्कस करेंगे, उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको समझा देती हूँ कि कहानी चल क्या रही है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे, डोंट वरी, पेशेंस रखेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है, क्योंकि आज का सेशन अगर आप कंप्लीटली देख लेते हैं आपका एक बेस तैयार हो गया। अगर आपने बहुत ज्यादा पहले नहीं भी पढ़ा है तो आपको चीजें समझ में आने में आसानी रहेगी, ठीक है ना। तो न्यूरोप्लास्टिसिटी या ब्रेन प्लास्टिसिटी या मस्तिष्क नमनीयता कह सकते हैं आप इसको। प्लास्टिसिटी का मतलब ये नमनीयता, प्लास्टिक है कोई चीज, प्लास्टिक है मतलब जिसको तोड़ा नहीं जा सकता, इजीली मोल्ड किया जा सकता है, कोई भी शेप दी जा सकती है। तो ब्रेन प्लास्टिसिटी या न्यूरोप्लास्टिसिटी, हमारे ब्रेन में न्यूरॉन्स होते हैं जो कि विस्फोट करते रहते हैं, जिसकी वजह से हमारे न्यूरल पाथवेज बनते हैं। ये थोड़ा अपने आप में मैं एक छोटा सा वीडियो भी कल डाल दूँगी, मैं कल बैच में ये समझाया भी था, जो लोग बैच में हैं उनको पता होगा। तो इस पे एक मैं उसमें से ही एक क्लिप लगा करके, क्योंकि ये नया क्वेश्चन है इस बार, तो आप यूट्यूब पे भी पढ़ लेंगे। तो ब्रेन प्लास्टिसिटी का मतलब क्या है? ब्रेन मस्तिष्क नमनीयता, यानी हमारा ब्रेन अनुभव के आधार पे परिवर्तित हो सकता है, यानी एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग अडेप्ट करने की क्षमता है हमारे ब्रेन में, और जीवन भर अनुभव के आधार पे हमारा ब्रेन चेंज होता रह सकता है। यही प्लास्टिसिटी है। प्लास्टिसिटी मतलब चेंजेबल है, जो हम डेवलपमेंट के बारे में परसों पढ़ रहे थे कि डेवलपमेंट क्या है, मॉडिफिएबल है, चेंजेबल है, अमेंडेबल है, प्लास्टिक इन नेचर है, यानी परिवर्तन संभव है डेवलपमेंट में। ऐसा नहीं है कि परिवर्तन संभव नहीं है, इरिवर्सिबल है, रिवर्स नहीं होगा, लेकिन चेंज तो हो सकता है, मॉडिफाई तो हो सकता है। प्लास्टिसिटी तो होती है ब्रेन में, जिसकी वजह से हम नई नई चीजें सीखते रहते हैं। ये प्लास्टिसिटी सबसे ज्यादा तीन समय पे जो है एक्टिव होती है। आपका जो शुरुआती साल है जीवन के, है ना, बच-, बचपन है, हद से हद एडोलेसेंस तक, या फिर कोई इंजरी हो जाए, या फिर तीसरी चीज है जब आप कुछ नया सीखते हैं, आप स्विमिंग सीख रहे हैं, आप रीडिंग सीख रहे हैं, इन सब चीजों से आपके जो न्यूरॉन्स हैं वो विस्फोट करते रहते हैं। Millions and billions of neurons हैं आपके ब्रेन में, जिनकी वजह से आपका दिमाग एक्टिव रहता है। तो नई नई चीजों को सीखने की क्षमता या एनवायरमेंट में अडेप्ट करने की क्षमता, इस पे एक वीडियो मैं अलग से कल, अ, डलवा दूँगी, वो आप देख लीजिएगा। अब क्वेश्चन आता है इससे, अभी हमने बात की थी sensitive period for language development, तो हमें पता है वो है क्या, अर्ली चाइल्डहुड। अब पूछ लिया हमसे in the field of child development the concept of brain plasticity, यानी ब्रेन, ये बोनस क्वेश्चन है, इस पर मैंने नंबर नहीं डलवाया है क्योंकि इसी से जुड़ा हुआ है। ब्रेन प्लास्टिसिटी की जब हम बात कर रहे हैं, यानी मस्तिष्क नमनीयता के संप्रत्यय की जब हम बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है, ये सजेस्ट क्या करती है? अगेन अनुभव के आधार पर अडेप्ट करने की क्षमता, चेंज होने, हो सकने की क्षमता ही प्लास्टिसिटी है। ठीक, देखते हैं, only heredity influences development not environment, यानी केवल आनुवांशिकता, जीन्स, जेनेटिक मेकअप ही हमारा विकास को प्रभावित करता है। हमारा तो पूरा का पूरा एक टॉपिक है हेरिडिटी एंड एनवायरमेंट। विकास जो है किसका गुणनफल है? हेरिडिटी यानी आनुवांशिकता और वातावरण का, हेरिडिटी एंड एनवायरमेंट का। तो सिर्फ हेरिडिटी थोड़ी कह सकते हैं कि जो हमें जेनेटिक मेकअप से मिल गया, एनवायरमेंट में चाहे खाना दो मत दो, स्कूल भेजो मत भेजो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसा नहीं है। ठीक, फिर है B option, development proceeds at same rate among all individuals. देखिए सेम रेट पे नहीं हो सकता, स्टेज सेम होती है डेवलपमेंट की, डेवलपमेंट के चरण सेम होते हैं, है ना। बाल्यावस्था है तो पूरी दुनिया में बाल्यावस्था उसी उम्र के आसपास रहती है, लेकिन दर, दर तो दो भाई बहनों की भी सेम नहीं होगी, कोई किसी चीज को जल्दी सीख लेगा, कोई लेट सीखेगा, तो ये तो दोनों ही गलत हो गए। ठीक है, दो तरीके हैं, या तो हम सही उत्तर को पकड़ लें या फिर गलत को हटा दें अगर हमें सही नहीं पता। तो जिनको <clears throat> सॉरी जिनको ब्रेन प्लास्टिसिटी नहीं भी पता था वो भी इस आंसर तक पहुँच सकते थे एलिमिनेशन मेथड के थ्रू, एलिमिनेट करके, एलिमिनेट करके जो गलत ऑप्शंस हैं वो कब पता होंगे आपको, जब आपने बाकी चीजें पढ़ी होंगी। नया कॉन्सेप्ट आ भी जाए तो डरना थोड़ी है, अगर आपने बाकी चीजें पढ़ी हैं आप अपने आप आंसर तक पहुँच जाएँगे। ठीक है ना। तो entire period of childhood and adolescence is a sensitive period of cognitive development. यही बात, जब बात sensitive period of cognitive development की आएगी तो हम कहेंगे एडोलेसेंस और चाइल्डहुड जो है बहुत महत्वपूर्ण पीरियड है इस चीज के लिए। जब लैंग्वेज की आएगी तो हम अर्ली चाइल्डहुड की बात करेंगे। ठीक है, तो बाल्यावस्था और किशोरावस्था का की जो पूरी अवस्था है वो संज्ञानात्मक विकास के लिए संवेदनशील अवस्था कहलाती है, बहुत ही क्रिटिकल या इंपॉर्टेंट पीरियड कहलाता है। ठीक है ना, तो ये एक बात हो गई। इसी को हम प्लास्टिसिटी से जोड़ रहे हैं कि इस टाइम पे आपका ब्रेन सेंसिटिव है, ये वो पीरियड है जब ब्रेन का डेवलपमेंट मैक्सिमम हो सकता है, संवेदनशील है उस टाइम पे। Development in one domain doesn't influence development in another domain. अब ये बात हमने पढ़ी है कि विकास के जो तीन मुख्य प्रकार हैं, P C S E, S E एक साथ ही काउंट होता है इसलिए तीन मुख्य प्रकार हैं, फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल, शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और संवेगात्मक। तो ये सारे आपस में जुड़े हुए हैं। शरीर में चोट लगेगी, मन भी ठीक महसूस नहीं करेगा, है ना। तो ये क्या हुआ, मतलब इसका सिंपल ये है कि भैया इंटर रिलेटेड होते हैं, अंतः संबंधित होते हैं विकास के जो पक्ष हैं, क्षेत्र हैं। ऐसा नहीं है किसी का किसी पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता, है ना। ब्रेकअप होने पे चार दिन तक पढ़ते नहीं है लोग, कोई डेथ हो जाए आसपास तो पूरा डिस्टर्बेंस हो जाता है। ऐसा थोड़ी आप उस समय पे काम करना नहीं जानते हैं कोई, बट इमोशंस हिले हुए हैं, है ना। जैसे हमारे जो टाइपिस्ट हैं उनकी मदर की डेथ हो गई है तो अभी वो दो तीन दिन छुट्टी पे हैं, तो ऐसे थोड़ी उनको टाइपिंग नहीं आती है, बट इमोशंस हिले हुए हैं, काम नहीं करेंगे उस समय पे या सही महसूस नहीं कर रहे हैं तो दिमाग भी ठीक से काम नहीं कर रहा। तो फिजिकल, कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल चारों जो एस्पेक्ट हैं वो जुड़े हुए हैं। ठीक, तो ये तीनों ही बातें गलत थी, तो एक ही ऑप्शन बचेगा जो अपने आप में सही हो जाएगा, कोई पांचवा ऑप्शन तो सही होगा नहीं। भाई आंसर आपके सामने है, यही है, इन चार ऑप्शंस में से ही कोई एक होगा। तो C option is the only right answer over here कि प्लास्टिसिटी क्या है, वो पीरियड जो सेंसिटिव पीरियड है ब्रेन डेवलपमेंट के लिए, क्या है, चाइल्डहुड और एडोलेसेंस। इसमें दो प्रकार की ब्रेन प्लास्टिसिटी होती है, एक है आपका स्ट्रक्चरल प्लास्टिसिटी, दूसरी है फंक्शनल प्लास्टिसिटी। इसमें मैं कल से एक, कल एक वीडियो डलवाऊँगी, तब आपको ये चीज क्लियर हो जाएगी, बहुत लंबी चली जाएगी नहीं तो। ये स्ट्रक्चरल प्लास्टिसिटी है कि जब आप कुछ नया सीखते हैं, कुछ नया करते हैं, अपने दिमाग को चैलेंजिंग टास्क में इन्वॉल्व करते हैं, तो आपका जो स्ट्रक्चर है ब्रेन का वो भी चेंज हो जाता है। जैसे आपने सुना होगा जो लोग मेडिटेशन वगैरह लंबे समय तक करते हैं तो उनका जो आई थिंक एमिगडाला जिससे स्ट्रेस इंड्यूस होता है वो वाला जो पार्ट है ब्रेन का वो कम होने लगता है, या तो हिपोकैम्पस या एमिगडाला, इन दोनों में से कोई कम हो जाता है, वो ब्रेन के स्ट्रक्चर में चेंज आ जाता है। तो ये क्या हुआ, ये प्लास्टिसिटी है कि परिवर्तन संभव है। दूसरा है फंक्शनल प्लास्टिसिटी। मान लीजिए चोट लग गई, आप हाथ आपके काम नहीं करते किसी एक्सीडेंट की वजह से, तो लोग, आपने सुना होगा जिनके हाथ नहीं है वो पैरों से भी लिखना सीख लेते हैं, या राइट हैंड से लिखते थे, कोई दुर्घटना घट गई, राइट हैंड से नहीं लिख पाएँगे, आपने लेफ्ट से सीख लिया, तो ब्रेन का दूसरा हिस्सा फंक्शनल हो जाता है उस काम को लेकर के।
तो ये दो प्रकार की प्लास्टिसिटी होती है। खैर, इस पे एक वीडियो आप अलग से भी देखिएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। अब जवाब देंगे पोल में, बहुत लंबी कहानी चल गई, ठीक है ना? बहुत बढ़िया। ये जितने भी लोग हैं जो लाइक शेयर करना भूल जाते हैं, भैया लाइक शेयर किया करो, पॉजिटिविटी को बढ़ावा देना चाहिए, मस्त तरीके से सीखेंगे, है ना? <clears throat> A mother notices that one of her twins, एक माँ ये नोटिस करती हैं, इस बात पे ध्यान जाता है उनका कि उनके ट्विंस मतलब दो बच्चे हैं। ट्विंस भी दो प्रकार के होते हैं, आपको पता है। एक आइडेंटिकल ट्विंस जो बिल्कुल एक जैसे दिखते हैं, एक सेम जेंडर होगा, और दूसरे होते हैं फ्रेटर्नल ट्विंस जो भाई बहन हो सकते हैं, जबकि आइडेंटिकल ट्विंस या तो भाई भाई होंगे या बहन बहन होंगी, ठीक। तो जो ट्विंस हैं, ये मैं आपको रिवाइज कराने के लिए इस चीजें बीच बीच में जोड़ के समझाती हूँ ताकि चीजें कनेक्टेड रहें ब्रेन में। तो ट्विंस हैं, एक मदर ये नोटिस करती है कि उनके दो बच्चे हैं, जुड़वा बच्चे हैं, उनमें से एक जो है is progressing more quickly in learning to walk, जल्दी चलना सीख रहा है एक बच्चा दूसरे बच्चे के कंपैरिजन में, ठीक, तुलना में। Which principle of development is associated with this variation in learning, विकास का कौन सा सिद्धांत यहाँ लागू होता है? भाई विकास के कई सारे सिद्धांत है ना, विकास एक बड़ी प्रक्रिया है, तो इसको अच्छे से समझने के लिए कुछ सिद्धांत भी पढ़ते हैं हम। अगर आपने मैराथन वगैरह देखी होगी तो मैंने उसमें समझाया हुआ है अच्छे से, ठीक। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ, एक मां ने देखा कि उसका एक जुड़वा बच्चा दूसरे की तुलना में जल्दी से चलना सीख रहा है। अब इसका क्या मतलब है, कौन सा सिद्धांत है? पहला option, development proceeds from head to toe, सिर से पैर की ओर जाता है डेवलपमेंट। विकास जो है, पहले बच्चा सर संभालना सीखेगा, फिर गर्दन, फिर धड़ संभालना सीखेगा। ये सब क्या है? बिल्कुल सही बात है, सेफेलोकॉडल है ये। सेफेल का मतलब होता है खोपड़ी, और वहीं से बना है सेफेलोकॉडल, ठीक, बात तो सही है। अब पेडागॉजी में ऐसा हो सकता है कि चारों ऑप्शन सही हो, लेकिन वो अपनी अपनी जगह सही है ना। भाई मेरे लिए क्या बेस्ट है दुनिया में? हर इंसान बेस्ट है। आप शादी करने जा रहे हैं मान लेते हैं, ये एग्जांपल मैं बहुत देती हूँ, आसानी से समझ में आता है, है ना। दुनिया में हर इंसान बेस्ट है अपने आप में, आपके लिए क्या बेस्ट है या जरूरत किस चीज की है उस समय पे, ये देखोगे ना, तो चार ऑप्शंस में से जो सही उत्तर होगा वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बेस्ट होना चाहिए ना। हमें बेस्ट ऑप्शन चाहिए, चारों सही हो सकते हैं पेडागॉजी में, ठीक है ना। तो ये अपने आप में सही है, लेकिन क्वेश्चन ने हमसे ये नहीं पूछा, क्वेश्चन ने हमसे कुछ और पूछा है, ठीक। बी ऑप्शन है development proceeds stage by stage among everyone, यानी विकास जो है वो हर चरण में बढ़ता रहता है। चलो बात तो ठीक है, लेकिन कुछ और पूछ रहे थे। फिर आता है C option, development proceeds at different pace among different individuals, अलग-अलग व्यक्तियों में विकास अलग-अलग गति से होता है। यही बात जो हमने थोड़ी देर पहले की थी कि गति, pace, rate of development can differ in two individuals, stage same रहती है। देखिए दो चीजें यहाँ पे, एक तो है स्टेज और दूसरा है, ये भी मैं आपको दे दूंगी पीडीएफ जब आपको मिलेगी ना तो ये भी इंक्लूड करके दे दूंगी।
एक चीज है स्टेज, स्टेज यूनिवर्सल होती है। डेवलपमेंट की जो स्टेजेस हैं वो यूनिवर्सल हैं, सार्वभौमिक हैं, चाहे कजाकिस्तान का बच्चा हो, चाहे वो अमेरिका का बच्चा हो, अफगानिस्तान का हो, इंडिया का हो, कहीं दुनिया का कोई बच्चा हो, विकास के चरण सेम रहते हैं। जवान होने से पहले बचपन आता है, ऐसा नहीं होता पहले बुढ़ापा आ गया बाद में आप अडल्ट हुए, वयस्क बने, या बाद में किशोरावस्था आई, एक सीक्वेंस है जो फॉलो होता है, ठीक है ना। तो सार्वभौमिक है, स्टेजेस सबके लिए सेम रहती हैं। क्या रहती हैं? सेम रहती हैं। लेकिन क्या एग्जैक्ट सेम डे पे दो बच्चे चल जाएँगे? कोई जल्दी सीख लेगा कोई चीज, कोई थोड़ा धीमे सीखेगा। तो जो रेट है, यानी चरण तो सेम हो सकते हैं बट दर भिन्न होती है, इसको दूसरे शब्दों में पेस भी कह सकते हैं। विकास की गति भिन्न हो सकती है, जबकि तो गति क्या है, सेम नहीं होगी, नॉट सेम फॉर ऑल, जबकि स्टेज सेम रहेगी। इन दो चीजों में जो लोग कंफ्यूज होते हैं हर साल एक नंबर गवा के आते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन इस पे आता ही आता है, ठीक है जी। तो विकास के जो चरण है वो सबके लिए सेम है कि पहले इन्फेंसी होगी, फिर early childhood, later childhood, adolescence, adulthood, old age, ये सब, लेकिन दर भिन्न हो सकती है। दो तीन साल के बच्चे जरूरी नहीं है कि दोनों सेम समय पे चलना सीखें, कोई पहले सीख लेगा, सेम समय पे बोलना सीखें, कोई जल्दी बोलना सीख लेगा, किसी को ज्यादा शब्द आते होंगे, ठीक। तो ये बात हमें समझ के रखनी है कि development proceeds at different pace among different individuals, कि विकास जो है वो अलग-अलग गति से हो सकता है अलग-अलग इंडिविजुअल्स में, चाहे वो जुड़वा बच्चे ही क्यों ना हो। बात सही है या गलत है? बिल्कुल सही है, ठीक। कोई दिक्कत परेशानी दर्द समस्या यहाँ तक हो तो बता दो। फिर डी ऑप्शन है development proceeds from general to specific, यानी पहले सामान्य गतिविधि करता है बच्चा, बाद में विशिष्ट, यानी पहले वो पूरे हाथ से किसी चीज को पकड़ना सीखता है, बाद में वो उंगलियों का इस्तेमाल करना सीखेगा, जो कि स्पेसिफिक है। बात तो सही है, बट पूछा क्या था, है? पूछा तो नहीं था ये, पूछा तो नहीं था ये स्टेज बाय स्टेज, पूछा तो नहीं था ये, पूछा तो ये था कि ऐसा क्यों हो रहा है भैया, दो जुड़वा बच्चे हैं, सेम टाइम पे पैदा हुए हैं, एक साथ पैदा हुए हैं, माताजी भी एक ही हैं, अब पहले क्यों चलना सीख पा रहा है एक बच्चा, क्यों? क्योंकि दर का अंतर हो सकता है विकास की प्रक्रिया में, जो कि सी ऑप्शन में ही कहा गया है। बात सही है या गलत है? बिल्कुल सही है। सी ऑप्शन पे चलते हैं, सॉरी थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। हम कुछ ज्यादा ही स्लो चल रहे हैं मुझे लग रहा है, है ना, बट कोई बात नहीं, समझ लेते हैं प्रॉपर तरीके से। इस एक सेशन से समझ ऐसी विकसित हो जाएगी जब हम चीजें कर रहे होंगे टॉपिक वाइज तो समस्या नहीं होगी। पोल मिल गया होगा आपको, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, पोल में जवाब दीजिए, डेवलपमेंट इज डिपेंडेंट अपॉन, विकास किस पर निर्भर करता है, विकास की प्रक्रिया किस पर निर्भर करती है, फटाफट से बताइएगा। गुड इवनिंग भाई, बताइए, जवाब दीजिए, जवाब। आवाज तो कम नहीं आ रही है? देखो बहुत बढ़िया, आपका दिल से आभार, मेरा एग्जाम क्लियर हो गया है, लव यू, बहुत बढ़िया। हाँ उधर रिजल्ट आया ना शायद मध्य प्रदेश में और पीएस टेट का भी, बहुत बढ़िया यार। देखिए एक बार, डी ऑप्शन कितने? 64 परसेंट लोग, यानी चौसठ परसेंट लोग सही उत्तर दे रहे हैं, बाकी के जो है महान लोग छत्तीस परसेंट वो गलत उत्तर दे रहे हैं, इन्हीं में घूम रहे हैं वो, है ना। छत्तीस परसेंट लोग इतने आसान सवाल का जवाब गलत दे रहे हैं, जबकि चौसठ परसेंट लोग सही जवाब दे पा रहे हैं, जबकि हमने समय खूब अच्छा खासा दिया है। अब ये सही जवाब क्यों है, इसको देखना जरूरी है। ठीक, डेवलपमेंट इज डिपेंडेंट अपॉन, विकास किस पर निर्भर करता है? पहला ऑप्शन है जेनेटिक डिस्पोजिशंस पर, आनुवांशिक प्रवृत्तियों पर, यानी जो जीन्स से हमें मिला है, जो हेरिडिटी से हमें मिला है, जो हमारे डीएनए से है। बात तो सही है, उसका रोल होगा, मेच्योरिटी में भी उसका रोल होगा, इंटेलिजेंस पे भी आपकी उसका प्रभाव पड़ेगा। बात सही है गलत है? बिल्कुल सही है, है ना। देखो शब्दों में नहीं फंसना, वो यहाँ से ना पकड़ के कान यहाँ से पकड़ेगा, कभी बीच से पकड़ेगा, यानी लैंग्वेज का खेल होता है, टॉपिक वही है, सिलेबस सेम है इतने सालों से। सोशियो कल्चरल प्रैक्टिसेस, सामाजिक सांस्कृतिक प्रथाओं का भी प्रभाव पड़ता है। जिस समाज और संस्कृति में आप रहते हैं उस समाज और संस्कृति का आपके विकास की प्रक्रिया पर प्रभाव पड़ता है, ऐसा वाइगोत्स्की भी कहते हैं, ऐसा ज्यादातर लोग मानते ही हैं। ठीक है ना। ये हम फैक्टर्स अफेक्टिंग डेवलपमेंट में भी कर रहे थे, बैच वाले थोड़ा सा याद कर लें, या जिन्होंने यूट्यूब पे भी पढ़े हुए हैं प्रीवियस सेशंस, उनको भी ये बात पता होगी। फिजिकल एनवायरमेंट, भौतिक वातावरण, मैंने कल परसों ही बताया था किसी बैच में कि एनवायरमेंट दो तरह के होते हैं, एक होता है फिजिकल एनवायरमेंट, दूसरा होता है सोशल एनवायरमेंट। फिजिकल एनवायरमेंट क्या है? भौतिक एनवायरमेंट, पेड़ पौधे, जलवायु, अग्नि, आकाश, व्हाटएवर जो भी आप कहना चाहें। तो एनवायरमेंट दो प्रकार का है। अगर हम यहाँ पेडागॉजी में देखें तो एनवायरमेंट किस तरह का है, दो मुख्य प्रकार हैं एनवायरमेंट के। वो क्या है, ये कहीं लिखा नहीं मिलेगा, ये आपको एक्सपीरियंस से बताया जा रहा है। ठीक, एक है आपका फिजिकल एनवायरमेंट, भौतिक वातावरण जिसको हम कह रहे हैं, जो हमारा एयर, वाटर, ट्रीज, जो आप कहना चाहें, ये सब भौतिक एनवायरमेंट में आते हैं, यानी फिजिकल एनवायरमेंट में आते हैं। आपके मैप आते हैं ना, जब आप मैप लेने जाते हैं, पढ़ते होंगे, तो उसमें मैप आपके दो तरह के आते हैं, एक पॉलिटिकल मैप, एक फिजिकल मैप, जिसमें नदियां होती हैं, जिसमें लोगों की कहानियां होती हैं, दूसरे वाले, ठीक, फिजिकल और दूसरा है आपका यहाँ पॉलिटिकल नहीं है, सोशल एनवायरमेंट कह सकते हो आप, ठीक है ना, सोशियो कल्चरल भी कह सकते हो। तो सोशल एनवायरमेंट है दूसरा, सामाजिक, जिसमें लोग हैं, है ना, जिसमें लोग इन्वॉल्व हैं, ठीक, समाज जिसमें आ जाता है, ठीक, पीपल लिख देती हूं मैं यहाँ आसानी के लिए। दोनों ही तरह के एनवायरमेंट का प्रभाव आपके विकास पर पड़ता है। वाइगोत्स्की कहते हैं सोशल एनवायरमेंट ज्यादा महत्वपूर्ण है। पियाजे को अगर आप देखेंगे तो उन्होंने फिजिकल एनवायरमेंट को भी काफी महत्वपूर्ण माना है, भौतिक वातावरण जिसको हम कह रहे हैं। तो भाई एनवायरमेंट तो किसी भी तरह का है, इंपॉर्टेंट तो है ही, ठीक। तो अगर हम देखें भाई सोशियो कल्चरल प्रैक्टिस की अगर हम बात कर रहे हैं, इंडिया में आप रामायण पढ़ रहे हैं, महाभारत देख रहे हैं, उसका एक प्रभाव पड़ेगा आपके विकास पे। किसी और कंट्री में आप कुछ और देखते हैं, वहां का कल्चर डिफरेंट तरीके का है, उसका कुछ और प्रभाव पड़ेगा आपके विकास पे, लेकिन प्रभाव पड़ेगा। फिजिकल एनवायरमेंट जो भी आपके आसपास की दुनिया है, लोगों को हटा भी दें तब भी उसका प्रभाव आप पर पड़ता है, ठीक। तो आंसर क्या हो गया, तीनों ही बातें सही हैं। देखो एस इस तरह के ऑप्शंस में ज्यादातर चांसेस ये होते हैं कि ऑल ऑफ द अबव सही हो, यानी तीनों ऑप्शन सही हो।
लेकिन हमेशा ऐसा होगा जरूरी नहीं है, बस आपको यह देखना है क्या आपको तीनों में से किसी एक को हटाने का वैलिड रीजन आपके पास है, क्या आप श्योर हैं? अगर आप श्योर नहीं है तीनों में से किसी एक को हटाने के, तो आप ऑल ऑफ द अबव के साथ जाइए। ये बेसिक रूल होता है प्रोबेबिलिटी का जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हैं। नन ऑफ दीज की संभावना कम होती है कि ओनली वन, ओनली टू, वो ओनली टू पे तब जाइए जब आप बहुत श्योर हैं कि आपको पक्का पता है बाकी के तीनों ऑप्शन गलत हैं, एक ही सही है। ठीक, ये बेसिक फंडा है। फर्स्ट सेकंड थर्ड सही है यहाँ पे, सिर्फ एक क्यों सही होगा, सिर्फ दोनों क्यों सही होंगे, सिर्फ ये सेकंड और थर्ड क्यों सही होंगे जब तीनों सही है? तो जब तीनों का ऑप्शन है तो हम तीनों के साथ जाएंगे। अगर तीनों का ऑप्शन ना हो के सिर्फ दो का ऑप्शन होता तो जो भी बेस्ट दो हो सकते थे हम उन बेस्ट दो के साथ जाते। तो ऑप्शंस का खेल है कि आप जवाब क्या देंगे ऑप्शंस को देखते हुए।